तो क्या आप लोग भी leh ladakh की trip प्लान कर रहे हैं? तो क्या आप भी कंफ्यूज हैं बाइक सिलेक्शन में? तो क्या आप लोग भी ऐसी कोई वीडियो ढूंढ रहे थे? तो गाइज अब नो मोर सर्च, क्योंकि आपका होस्ट शिवांश अग्रवाल आज लेकर आया है top five bikes suitable for Leh Ladakh trips. तो इन 5 bikes को सिलेक्ट करने के लिए मैंने कुछ पैरामीटर्स पर रिसर्च किया, जैसे टॉर्क, क्योंकि जिन bikes का टॉर्क ज़्यादा अच्छा होता है वो आसानी से पहाड़ों पर चढ़ सकती हैं। फिर मैंने फ्यूल एफिशिएंसी पर देखा, क्योंकि और फ्यूल कैपेसिटी के बारे में, क्योंकि जिन bikes की फ्यूल कैपेसिटी और फ्यूल एफिशिएंसी अच्छी होती है वो bikes ज़्यादा कंफर्टेबल और सुटेबल रहती हैं, क्योंकि leh ladakh में हमें बहुत कम जगह पेट्रोल पंप देखने को मिलते हैं। प्लस मैंने bikes का ग्राउंड क्लियरेंस को भी ध्यान में रखा है ताकि वो आसानी से ऑफ रोड Adventure कर सकें। सो गाइस, आज की जो 5 bikes होंगी वो ऐसी bikes होंगी जो हर एक पैरामीटर को सेटिस्फाई करेंगी और आपकी जर्नी को और ज़्यादा ब्यूटीफुल बनाएंगी। तो हमारी फिफ्थ नंबर पे जो बाइक आती है वो आती है hero x pulse 200, जिसको मैं कहूँगा शेर, क्योंकि इसके जो फीचर्स हैं वो सर चढ़कर दहाड़ते हैं। क्योंकि इसमें हमें मिलता है 199.6 सीसी का एयर कूल्ड इंजन, जो कि प्रोड्यूस करेगा maximum power of 17.8 bhp at 8500 RPM and torque of 16.5 45 NM at 6500 RPM। बाप रे बाप, एक ही बाइक में हमें इतने सब कुछ देखने को मिलता है। अभी आगे आगे देखिए और कुछ, इसमें हमें 220 mm का ग्राउंड क्लियरेंस देखने को मिलता है with fuel tank capacity of 13 litre and mileage of 44 kilometre per litre. फिर इसमें हमें 823 mm की सीट देखने को मिलती है और इसमें जो हमें वारंटी मिलती है वो हमें मिलती है 7000 किलोमीटर की या फिर 5 साल की। मतलब एक ही बाइक में आपको इतनी सारी चीज़ें मिल रही हैं तो आप और क्या चाहते हैं। इसका प्राइस रहेगा one lakh twenty thousand eight hundred on road, जो कि बहुत छोटी रकम रख-, लगती है इतने सारे फीचर्स के सामने। अगर हम इसके पॉजिटिव पॉइंट्स की बात करें तो इसमें ये जो है बाइक लाइट वेट की रहती है, जो ऑफ रोड Adventure के लिए सुटेबल रहती है। इसके जो स्पेयर पार्ट्स हैं वो लो रेट में हर जगह अवेलेबल रहते हैं, आपको इधर उधर भागने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और अगर हम इसकी ईएमआई की बात करें तो कुछ रिसर्च से मैंने पता करा है कि ये four thousand five hundred fifty seven rupees है पर मंथ ऑन बाइक वाले। इस बाइक में मुझे कुछ कमी भी लगी जिसकी वजह से इसको मैंने फिफ्थ पोजीशन पर रखा है। जैसे कि इसकी सीट जो है कुछ ज़्यादा ऊंची मुझे लगी, जो हमें लॉन्ग टर्म कंफर्ट नहीं दे पाएगी। इसके हेडलैम्प जो है वो और ज़्यादा इम्प्रूव्ड होने चाहिए, जिसकी वजह से हमें नाइट राइड्स में ज़्यादा हेल्पफुल हेल्प मिलेगी। सो, अब हम मूव करते हैं अपनी फोर्थ बाइक की तरफ, that is B M W G three ten G S, जिसको मैं कहूँगा बब्बर शेर, क्योंकि इसके फीचर्स जो हैं hero x pulse 200 से भी ज़्यादा अच्छे हैं। क्योंकि इसमें हमें मिलता है 313 सीसी का एयर कूल्ड इंजन, जो कि प्रोड्यूस करेगा maximum power of 34 B H P at 9250 R P M and torque of 28 N M at 7500 R.
मतलब ये तो एक तरीके से अचंबा टाइप का लगता है। इसमें हमें 220 mm का ग्राउंड क्लियरेंस देखने को मिलता है with fuel tank capacity of 11 litre and mileage of 38 kilometre per litre. मतलब ये बाइक तो मुझे लगता है कि जो नए राइडर्स हैं उनके लिए बहुत ज़्यादा सुटेबल रहेगी, जो कि एक बाइक खरीदने की सोच रहे हैं, क्योंकि इसका प्राइस हमें देखने को मिलता है 3.90 लाख, जो कि मुझे कुछ ज़्यादा लगता है इसके फीचर्स के हिसाब से। हाँ, कुछ ज़्यादा लगता है। इसके अगर पॉजिटिव पॉइंट्स की बात करें तो हमें इसमें रिफाइंड इंजन देखने को मिलता है विद एडजस्टेबल प्रीलोड मोनोशॉक, जो कि ऑफ रोड Adventure में चार चाँद लगा देता है। इस बाइक में मुझे कुछ कमी लगी, जैसे पहली कमी लगी इसकी हाई प्राइस है, जो मैं पहले ही बता चुका हूँ, और अगर हम इसको हाई स्पीड पर चलाते हैं तो इसका इंजन कहीं ना कहीं वाइब्रेट करने लगता है और हमें परेशानी देता है। फिर हम मूव करते हैं अपनी थर्ड बाइक की तरफ, that is Bajaj dominar 400, जिसे मैं बब्बर शेर का भी पिताजी कहूँगा, क्योंकि ये बाइक ऑफ रोड Adventure के लिए बेस्ट रहती है और इसे मैंने खुद चलाकर देखा है और एक्सपीरियंस किया, और मेरा कहना है ये Bajaj की अब तक की बेस्ट बाइक मुझे लगी। इसमें हमें 373 सीसी का लिक्विड कूल्ड इंजन मिलता है, जो कि प्रोड्यूस करेगा maximum power of 38.8 bhp at 8650 RPM and torque of 35 Nm at 7000 RPM। अब भाई इससे ज़्यादा हमें चाहिए ही क्या जो हमारी सारी नीड्स को फुलफिल कर दे। अभी आगे देखिए, इसमें हमें 157 mm का ग्राउंड क्लियरेंस मिलता है with fuel tank capacity of 13 litre with a mileage of 27 kilometre per litre. इसके प्राइस की बात करें तो ये रहता है टू लाख इलेवन थाउजेंड, जो कि बहुत ज़्यादा फीका लगता है इसके फीचर्स के आगे। इसमें पॉजिटिव पॉइंट्स की बात करें तो ये बाइक वैल्यू फॉर मनी है, मतलब कि ये पैसा वसूल बाइक है। आप जितना अगर इसमें पैसा लगाते हैं 2,11,000, तो आपको उस हिसाब से सिर्फ फीचर्स भी देखने को मिलते हैं। इसमें हमें डुअल चैनल टीपीएस देखने को मिलता है with good torque and comfortable seat. इसमें भी हमें BMW वाली वही कमी देखने को मिली कि हाई स्पीड पे इसका भी इंजन वाइब्रेट करने लगता है, और बाकी सब इस बाइक में बहुत बढ़िया। फिर हम इन तीन bikes के बाद हम मूव करते हैं अपनी सेकंड बाइक की तरफ, that is KTM Adventure 390, जिसे मैं शेरनी कहूँगा, क्योंकि चाहे आप कितने भी बड़े शेर हो, शेरनी के आगे झुकना ही पड़ता है। इसी तरीके से सारी bikes को KTM Adventure 390 के आगे झुकना ही पड़ता है, क्योंकि इसमें हमें मिलता है 373.28 सीसी का लिक्विड कूल्ड इंजन, जो कि प्रोड्यूस करेगा 43.5 PS की maximum power at 9000 RPM and maximum torque of 37 NM at 7000 RPM। इसका जो फ्रंट सस्पेंशन है वो 43 mm का रहेगा विद रियर एपेक्स मोनोशॉक। इसमें हमें 14.5 लीटर की फ्यूल मिलेगी with a mileage of 29.6 kilometre पर। ये बाइक मुझे ऑफ रोड एडवेंचर्स और highway पर लॉन्ग राइड्स के लिए बहुत ज़्यादा सुटेबल लगती है। और KTM 390 हमें तीन कलर में अवेलेबल रहती है, दैट इज कलर इसके रहते हैं ऑरेंज, वाइट और ब्लैक। इसमें अगर हम पॉजिटिव पॉइंट्स की बात करें तो ये बाइक बैड रोड्स पर और मानसून वाले सीजन के लिए बहुत ज़्यादा बेस्ट रहती है, क्योंकि इसके जो टायर्स हैं उसकी ग्रिप जो होती है वो रोड के हिसाब से बहुत ज़्यादा अच्छी रहती है और इसका जो ग्राउंड क्लियरेंस है वो भी बहुत अच्छा रहता है। इसकी फ्यूल टैंक कैपेसिटी भी बहुत ज़्यादा है, दैट इज़ 14.5 लीटर। इसका मतलब आपको पेट्रोल को स्टोर करके ले जाने की ज़रूरत नहीं, आप इससे बहुत लंबा चल सकते हैं। अगर अब देखिए इसकी कमियों की अगर हम बात करें तो इसका सस्पेंशन कुछ स्टिफ लगता है और सीट भी कुछ ऊँची है, पर फिर भी ये नेगेटिव पॉइंट्स जो हैं पॉजिटिव पॉइंट्स के आगे बहुत ज़्यादा फीके पड़ जाते हैं और ktm को बनाते हैं second most suitable bike for Leh Ladakh. तो जिस बाइक का हमें बेसब्री से इंतजार था उस बाइक का नाम है Royal Enfield Himalayan. नाम सुनते ही एक अलग ही रौला कर जाता है, एक अलग ही मज़ा आता है कि हाँ कोई बाइक है। ये एक ऑलराउंडर बाइक है और पैसा वसूल बाइक है, क्योंकि इसका लुक जो है वो आपको पागल सा कर देगा और फीचर्स तो भाई साहब लाजवाब हैं, जो कि इसको बनाता है first most suitable bike for Leh Ladakh trip, क्योंकि इसमें हमें मिलता है 411 सीसी का एयर कूल्ड इंजन जो कि प्रोड्यूस करेगा maximum power of 24.3 bhp at the 6500 RPM and torque of 32 Nm at 4500 RPM। मतलब एक ही बाइक में इतनी सब चीज़ें। अभी तो आगे देखिए, इसमें हमें मिलता है 220 mm का ground clearance with a fuel tank capacity of 15 litre and mileage of 30 kilometre per litre. अगर आप इसका प्राइस सुनेंगे तो दंग रह जाएंगे, क्योंकि इतने कम प्राइस में आपको इतने अच्छे फीचर्स। हाँ, इसका प्राइस है टू लाख ट्वेंटी थाउजेंड, पर इस प्राइस में हमें मिलता भी तो बहुत कुछ है, जैसे अच्छा टॉर्क और बेस्ट लगेज कैरिंग कैपेसिटी। मतलब आप इस बाइक में आगे पीछे मतलब इतने बैग्स हैं, इतनी जगह है जहाँ पे आप अपना बहुत सारा लगेज को सेट कर सकते हैं। इसका सस्पेंशन भी खौफ बहुत अच्छा दिखाया गया है, जो कि हमें ऑफ रोड पे कमाल दिखाती है। और आप इसमें मॉडिफिकेशन भी करा सकते हैं, जैसे आपको चेंज करा सकते हैं साइलेंसर में, इंजन में, कलर में, लाइट्स में, जो कि इसको और चार चांद लगा देगा। अब ये बाइक टॉप फर्स्ट बाइक में है तो इसका मतलब ये तो नहीं इसमें कमियां नहीं होंगी। हाँ, इसमें कमियां भी हैं, जैसे कि इसके ब्रेक ज़्यादा पावरफुल नहीं है और highway पे कहीं ना कहीं ये अंडर पावर हो जाती है।